अस्सलाम मेरे जान, welcome back to my channel. और आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक पेड ट्रिक शेयर करने वाला हूँ, जिसमें आपको मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप मल्टीपल जो है Rayobyte के अकाउंट बना सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर आपको फ्री ट्रायल मिलता है, फिफ्टी एम बी मिलते हैं आपको फ्री ट्रायल के लिए। तो यहाँ पर आपने मल्टीपल अकाउंट्स बना के किस तरह से फ्री ट्रायल वाले जो एम बीज़ हैं उनको किस तरह मल्टीपल टाइम लेना है और उनको किसी भी मकसद के लिए आप यूज़ करना चाहते हैं, इंप्रेशन डालने के लिए यूज़ करना चाहते हैं, मोनीटैग के लिए, एड सीडर के लिए, एड ऑपरेटर के लिए या गूगल एडसेंस के लिए भी आप अगर यूज़ करना चाहें तो आप इनको कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने लगा हूँ कि आपने किस तरह इसका अकाउंट बनाना है और कौन कौन से टूल्स, मज़ीद जो टूल्स इसके लिए यूज़ होंगे। तो आ, सबसे पहले तो आपने अपने पीसी में या आपके पास अगर आरडीपी है तो आरडीपी में आपने टोर ब्राउज़र डाउनलोड करना है, ठीक है। गूगल में आपने आना है, यहाँ पर जस्ट टाइप करना है टोर ब्राउज़र, ठीक है। आपके सामने ये जो ऑफिशियल इनकी वेबसाइट है वो आ जाएगी। यहाँ से आपने टोर ब्राउज़र को अपना डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे ये देखें, विंडो के लिए भी है, मैक ओएस के लिए भी है, लिनक्स के लिए भी, एंड्रॉयड के लिए भी है। तो आप अगर विंडो यूज़र हैं तो आपने यहाँ से विंडो वाले सेक्शन से आगे विंडो वाले बटन पर क्लिक करके टोर ब्राउज़र को डाउनलोड कर लेना है। तो ये मैंने डाउनलोड किया हुआ है, बल्कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल भी किया हुआ है। तो यहाँ पर जब आप उसको टोर ब्राउज़र को ओपन करेंगे इंस्टॉल करने के बाद, तो आपके सामने जो टोर ब्राउज़र है वो इस, इस तरह का शो होगा। जब भी ये ओपन होता है मैं आपको बताता हूँ। तो ये देखिए जी, ये हमारा टोर ब्राउज़र ओपन हो गया है। यहाँ पर जब फर्स्ट टाइम आप आएंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपके सामने ये एक ऑप्शन आ रही होगी ऑलवेज कनेक्ट ऑटोमेटिकली की। तो आपने इसको चेक कर देना है। चेक करने के बाद आपने यहाँ पर इसको कनेक्ट बटन पर क्लिक करके कनेक्ट कर देना है। तो आपके सामने फर्स्ट टाइम जो है वो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा होगा टोर ब्राउज़र का। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर अब आपने टोर ब्राउज़र की जो वेबसाइट है उसको ओपन करना है, सॉरी Rayobyte की जो वेबसाइट है उसको यहाँ पर आपने ओपन करना है। यहाँ पर आपने लिखना है Rayobyte, ठीक है। यहाँ पर जब आप Rayobyte लिखेंगे इनका जो है वो गूगल का रिज़ल्ट दिखा देगा। वहाँ से आपने क्लिक करके जैसे ये देखें Rayobyte आ गया और यहाँ पर ये Residential Proxies वाला हमें ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हमने क्लिक करके Residential Proxies पर आ जाना है, क्योंकि इनकी दो प्रॉक्सीज होती हैं, एक होती है I S P proxies और एक होती है Residential Proxies. तो रेजिडेंशियल जो प्रॉक्सीज हैं उनमें हमें फिफ्टी एम बी मिलते हैं ट्रायल के लिए, ठीक है जी। ये हमारा ये दोबारा वही इंटरफेस आ गया जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में दिखाया था। इसका जो लिंक है वो भी आप कॉपी कर सकते हैं। इसको लिंक को कॉपी करके आप जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं एक सेकंड यहाँ पर मैं जाता हूँ स्टार्ट माय ट्रायल, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद जब आप टोर ब्राउज़र यूज़ करेंगे तो इसकी स्पीड जो है वो थोड़ी सी स्लो होती है, क्योंकि ये यहाँ पर आपको अदर कंट्रीज़ के साथ, जैसे अभी देखिए मैंने कोई वीपीएन यूज़ नहीं किया, लेकिन टोर ब्राउज़र की जो लोकेशन है वो मेरी नीदरलैंड की दिखा रहा है, ठीक है। इसमें ब्रिज होते हैं, तो ब्रिज जो है वो एज अ कह लें कि वीपीएन यूज़ करते हैं आपके, या प्रॉक्सी या वीपीएन के तौर पे काम करते हैं। तो ये टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं, जिससे आपकी जो कह लें कि लोकेशन है या जो आपका आईपी है वो डिटेक्ट नहीं होता। तो यहाँ पर इसमें इसको टोर ब्राउज़र को हमने इसलिए यूज़ करना है कि जब हम यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट्स बनाएंगे Rayobyte के, तो यहाँ पर वो ये कहेगा कि आप मल्टीपल टाइम यहाँ पर अकाउंट बना चुके हैं सेम आईपी पे, तो अब आप दोबारा अकाउंट नहीं बना सकते। लेकिन आप ये टोर ब्राउज़र से अकाउंट बनाएंगे तो फिर आपको ये इशू नहीं आएगा, इसलिए हमने ये यूज़ करना है। यहाँ से आने के बाद हमने जाना है साइन अप बटन पर, ठीक है। Rayobyte में आगे, Rayobyte में आगे हम Residential Proxies वाले सेक्शन में और थर्ड नंबर पर हमने आना है साइन अप वाले सेक्शन में। अब ये कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब जो ये लिंक आ रहा है, ठीक है, इस लिंक को आप पूरे लिंक को ऊपर से कॉपी करें। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप न्यू टैब में जाएं। न्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पर ये देखें आपको बुक मार्क नज़र आ रहे हैं ऑलरेडी जो मैंने बनाए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर आपने इसी बुक मार्क वाले सेक्शन पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड बुक मार्क की ऑप्शन आ रही है। यहाँ से नहीं तो आप इस तरफ आ जाएँ, ठीक है, थ्री लाइंस पर क्लिक करें, यहाँ पर आपको बुक मार्क की ऑप्शन नज़र आ रही है, यहाँ पर क्लिक करें और आपके सामने ही सारी जो है वो बुक मार्क की ऑप्शन नज़र आ रही होंगे, ठीक है। तो आपने इसको बुक मार्क करना है। किस तरह करना है, लिंक को कॉपी किया, ठीक है, यहाँ से कंट्रोल डी करेंगे तो भी आपके पास बुक मार्क की ऑप्शन आ जाएगी। तो मैं ये ऐसे करके कंट्रोल डी मैंने प्रेस किया, मुझे ये ऑप्शन आ गई है। तो यहाँ से मैं अब इसका नाम लिख लेता हूँ, जो भी मैं नाम लिखना चाहूँ वो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। मैंने ये यहाँ पे लिख लिया फ्री प्रॉक्सी, यहाँ पर बुक मार्क टूल बार, इसको भी आपने सेलेक्ट रहने देना है और यहाँ से आपने इसको सेव कर देना है। अब सेव जैसे ही मैंने किया, ये देखें यहाँ पर फ्री प्रॉक्सी के नाम से मुझे ये लिंक बना हुआ आ गया। अब जब भी मैं अपना टोर ब्राउज़र ओपन करूँगा तो मुझे बार बार जो लिंक है ये निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस जस्ट मैंने यहाँ पर फ्री प्रॉक्सी जो मैंने ये लिंक बनाया हुआ है, अपना बुक मार्क ऐड किया हुआ है, इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर ये मांग रहा है ईमेल, ठीक है। अब आपने अगर फॉर एग्जांपल एक अकाउंट बनाना हो तो फिर तो चलें ठीक है, आप अपनी ईमेल लगा देंगे। हमने यहाँ पर लगा बनाने हैं मल्टीपल अकाउंट्स, मतलब 100 अकाउंट, 200, 300, 500 तक भी हम अकाउंट बना सकते हैं। तो हम इतनी जीमेल्स कहाँ से लेके आएंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपने क्या करना है कि आपने यहाँ पर कोई भी रैंडम सी जीमेल डाल देनी है। फॉर एग्जांपल अभी के लिए मैं डालता हूँ sohail aslam double zero one, ठीक है। अब मैंने ये अपनी डोमेन डाल दिया है, ये मैंने अपनी ईमेल डाल दी है। इसके आगे मैं लिखता हूँ at the rate Gmail dot com, बस, ठीक है। यहाँ पर असल में आपसे ईमेल की वेरिफिकेशन नहीं मांगी जाती, इसलिए आप कोई भी वो एग्जिस्ट करती है ईमेल या नहीं करती, आपने वो डाल देनी है, ठीक है। मैंने यहाँ पर ये डाल दी। यहाँ पर पासवर्ड में आके मैं कोई भी पासवर्ड डाल देता हूँ, फॉर एग्जांपल one double one double two double three double four, ये मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो ये चेक का जो आइकन है, ये जो छोटा सा बॉक्स है, इस पर मैंने क्लिक करना है। तो ये क्लिक करने के बाद मुझे कंप्लीट अकाउंट सेटअप की जो बटन है वो मेरे पास आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैंने क्लिक करके अपना जो अकाउंट है उसके लिए साइन अप के लिए मैंने भेज देना है।
तो यहाँ से मैंने अपना अकाउंट साइन अप कर लेना है। अब ये जो मेन जो है हमें यहाँ पर वेरिफिकेशन होती है नंबर की। अब आपने यहाँ पर नंबर लगाना है किसी भी कंट्री का, जो कंट्री का नंबर आपके पास अवेलेबल हो। अगर आप फिर वही बात है कि आपके पास एक नंबर होगा, दो नंबर होंगे, तीन नंबर होंगे, जब आपने मल्टीपल अकाउंट्स बनाने हैं तो फिर उस केस में क्या करेंगे, तो उसका भी हल है। उसका हल ये है कि आपने आ जाना है गूगल में, ठीक है जी। यहाँ पर मैं आ जाता हूँ जी गूगल में। गूगल में आने के बाद आपने एक वेबसाइट है Quaker dot O I I O, ठीक है, Q Q U A C K E R, Quaker dot I O, ठीक है। ये आपने वेबसाइट को नोट कर लेना है, वेबसाइट पर आपने आ जाना है। यहाँ पर जब आप आएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ रहा होगा, ठीक है। आपने यहाँ से दो से तीन कंट्रीज़ के नंबर जो हैं वो निकालने हैं जो कि इस वेबसाइट पर लगते हैं। कभी कभी इशू भी आ जाता है, लेकिन आपको मैं उसका भी हल बताता हूँ। आपने यहाँ पर फ्री टेम्प्रेरी नंबर पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपके सामने आ जाएंगी कंट्रीज़। अब यहाँ से आपने फिनलैंड का, फ्रांस का, या फिर आप इसके अलावा यूज़ कर सकते हैं जी, बल्कि आपने ये दो कंट्रीज़ के ही नंबर यूज़ करने हैं, फिनलैंड का या फ्रांस का। अब यहाँ पर मैं फ़िनलैंड वाले जो है नंबर्स मैं निकाल लेता हूँ। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा नंबर आपको देखने को मिलेंगे, आठ सौ पंद्रह नंबर अभी यहाँ पर एक्टिव है। तो यहाँ पर करना कि आपने, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर फर्स्ट नंबर लगाऊँ, अगर इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद मैं आ जाता हूँ यहाँ पर टोर ब्राउज़र में, और टोर ब्राउज़र में यहाँ पर आकर मैंने ये प्लस रहने देना, बाकी जो नंबर हैं वो मैंने कंट्री कोड उसका रिमूव कर देना, ठीक है। तो मैं यहाँ से कंट्री कोड रिमूव करता हूँ और जो मैंने नंबर कॉपी किया था वो मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। अब ये फिनलैंड का नंबर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको I am not a robot पर क्लिक करके अपनी ह्यूमन वेरिफिकेशन कर लेता हूँ। अब ये कभी कभार आपको जो इशू ये गूगल की तरफ से देखने को मिलता है कि आपकी जो ह्यूमन वेरिफिकेशन है वो नहीं होती, आपको बार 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 आपसे कैप्चा मांगता है, ठीक है। तो आपने इसका इसके इसके बारे में परेशान नहीं होना, ये कभी कभार तंग करता है, हर दफ़ा नहीं करता। अब ये देखें यहाँ पर कह रहा है कि phone number is already registered, तो ये जो है ऑलरेडी ये नंबर यूज़ हुआ है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने इसका हल यह है कि आप बिल्कुल बॉटम पे आ जाएं, बिल्कुल मिड में आ जाएं, बॉटम पे ना जाएं, यहाँ से मिड से कोई नंबर निकालें। जैसे मैंने ये निकाला नंबर, यहाँ पर आता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ से मैं कंट्री कोड रिमूव करके सिर्फ प्लस आइकन रहने देता हूँ और यहाँ पर ये नंबर लगाता हूँ और ये दोबारा से लोडिंग हो रही है और मुझे बता देगा कि ये नंबर ऑलरेडी एग्जिस्ट तो नहीं कर रहा, किसी ने पहले रजिस्टर तो नहीं किया हुआ, तो नहीं किया तो यहाँ पर मुझे सेंड वेरिफिकेशन कोड की ऑप्शन आ रही है। तो यहाँ से मैं सेंड वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक करके ओ टी पी के लिए अप्लाई कर दूँगा। अब ये जो मैंने नंबर यूज़ किया है, ये मैंने ये वाला नंबर यूज़ किया है फिफ्टी वन वाला, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको अब कंट्रोल दबा के कंट्रोल दबा के यहाँ पर इस नंबर पर क्लिक करूँगा तो ये न्यू टैब में मेरे पास ये नंबर ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मुझे ये अब मेरा Rayobyte की तरफ से जो ओटीपी है वो मुझे रिसीव हो जाएगा। तो ये देखें जैसे ही मैं आया हूँ यहाँ पर, ये देखें मुझे Rayobyte की तरफ से वेरिफिकेशन कोड रिसीव हो गया, ठीक है। यहाँ से मैंने अपना ये कोड है कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद मैं आऊँगा वापस Rayobyte में और यहाँ से मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ से मैं कर दूंगा इसको वेरीफाई। ओके जी, हमारा जो अकाउंट है वो बनकर रेडी हो गया। यहाँ पर सक्सेस का हमें मैसेज शो करवा रहा है। तो अब यहाँ पर हम टू लॉगिन पेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो पे जो हमने ईमेल लगाई थी, जो कि लगाई थी हमने sohail aslam double zero one, ठीक है, at the rate Gmail dot com, ये हमने ईमेल लगाई थी। और यहाँ पर हमारा पासवर्ड था double one double two double three double four. यहाँ पर ये करने के बाद हम इसको अब कर लेंगे लॉगिन। तो जैसे ही ये लॉगिन होता है उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपने प्रॉक्सी यहाँ से कैसे बनानी है, ठीक है। तो ये देखें कि हमारा ये जो है वो अकाउंट लॉगिन हो गया। तो यहाँ से इसको मैं करता हूँ क्लोज़। अब ये थोड़ा सा आपको मैं दिखाऊँ ऊपर, तो ये देखें available non expiring bandwidth fifty M B. अब ये जो हमारा ये जो ट्रायल मिला है हमें, ये एक्सपायर नहीं होता, मतलब एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, दस दिन, एक महीने के लिए भी अगर आप इस अकाउंट को बना के रख लेते हैं तो ये जो आपके बैंडविड्थ है जो आपको फिफ्टी एम बी ट्रायल के लिए मिले ये एक्सपायर नहीं होंगे। तो अब आपने क्या करना है कि अब आपने इनको यूज़ करना है, इनकी प्रॉक्सीज बनानी है। किस तरह बनानी है, यहाँ पर ये थ्री लाइन्स की आपको ऑप्शन नज़र आ रही है, इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये बाकी ऑप्शन नज़र आ रही है। यहाँ पर आपने प्रॉक्सी लिस्ट जनरेटर पर क्लिक करना है। ओके जी, यहाँ पर प्रॉक्सी लिस्ट जनरेटर पर हम आ गए हैं। यहाँ तो थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन आ रही है कि किस कंट्री की आपने बनानी है, उसकी रीजन क्या होगी, सिटी क्या होगी, आईपी रैंडम रखना है, स्टैटिक रखना है, जो भी आपने यहाँ पर सेटिंग करनी है वो आप कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं कंट्री पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आपको सभी कंट्रीज़ की प्रॉक्सी मिल जाती हैं। तो आप पर डिपेंड करता है कि आपने किस कंट्री की बनानी है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर बनानी है यूएसए की, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर यूनाइटेड यूनाइटेड स्टेट लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे बता रहा है कि ये कंट्री है, ठीक है। यूनाइटेड अरब अमीरात की, एमिरेट्स की बना सकते हैं, यूके की बना सकते हैं। तो मेरा यूएस करना है, यहाँ पर मैं यूएस को सेलेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पर आप, मेरी सजेशन यही है कि आप इसको बाकी को ना छोड़ें, मतलब रैंडम रीजन और रैंडम सिटी रहने दें। लेकिन अगर आप करना चाहें तो आप रैंडम रीजन या रैंडम सिटी को भी सिलेक्ट करके स्पेसिफिक उस कंट्री, उस रीजन की या उस सिटी की भी प्रॉक्सी बना सकते हैं। तो बाकी आपने किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, आपने यहाँ से सिर्फ एक प्रॉक्सी को कॉपी कर लेना, ठीक है। आपके पास वैसे दस प्रॉक्सियाँ यहाँ पर उसने बना के दी हैं, आप एक प्रॉक्सी को कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद आपको गो लॉगिन में जाके लगाएंगे ये एक ही प्रॉक्सी, तो आप दस ब्राउज़र में लगाएंगे, अगर दस प्रोफाइल्स में लगाएंगे तो आप दस के दस प्रोफाइल्स में अलग अलग जो है वो आई पीज़ होंगी, क्योंकि यहाँ पर हमने जो I P session है वो हमने रैंडम रखा है। अगर यहाँ पे हम सेशन स्ट्रिकी सेशन कर देंगे तो यहाँ पर जो हमारा I P है वो चेंज नहीं होगा। तो हमने तो अपना I P change करवाना है यहाँ पर, इसलिए हम रैंडम I P पर रख के एक प्रॉक्सी को कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद उसको यूज़ करेंगे। तो वो कैसे यूज़ करना है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ से हमने एक प्रॉक्सी को कॉपी किया और यहाँ से इसको मैं सभी को करता हूँ मिनिमाइज़। मिनिमाइज़ करने के बाद मैं यहाँ से अपना गो लॉगिन, ऑलरेडी प्रोफाइल्स बनी हुई हैं तो उन इन सभी प्रोफाइल्स को मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ और आपके सामने मैं ये प्रोफाइल बनाता हूँ, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने यहाँ पर से दस प्रोफाइल्स बना लेनी है, मैंने जैसे कि यहाँ पर दस प्रोफाइल्स बना ली हैं ठीक है जी। अब मैंने जो कॉपी मैंने की थी प्रोफाइल, ठीक है, सॉरी प्रॉक्सी, उसी को मैंने यहाँ पर आकर पेस्ट प्रॉक्सी में क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। एक ही प्रॉक्सी को मैं सभी जो है वो जगह पेस्ट कर दूँगा। ये मैं यहाँ पर सभी प्रोफाइल्स में ओपन करके यहाँ से मैं दो प्रोफाइल्स ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड प्रोफाइल। इसमें मैं देख आपको बताता हूँ कि ये जो हमारे आईपी हैं ये वाकई ही हमारे रैंडम आईपीज़ हैं या सेम आईपी हैं। तो इन प्रोफाइल में अब हम यहाँ पर हुआ डॉट नेट से चेक कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा हुआ डॉट नेट और मैं सेकंड प्रोफाइल में भी आके हुआ डॉट नेट लिख लेता हूँ और यहाँ से अब हम देख लेते हैं कि जो हमारी आईपीज़ हैं वो रैंडम हैं या स्टैटिक हैं। ये देखिए जी, हमारी जो प्रोफाइल है 199, इसमें जो हमें आईपी शो करवा रहा है वो ये शो करवा रहा है, ठीक है। और प्रॉक्सी भी डिटेक्ट नहीं की है इसने, एनोनिमाइजर भी नो है, ब्लैक लिस्ट भी नो, ठीक है। अब हम जाते हैं अपनी सेकंड प्रोफाइल में, तो यहाँ पर ये प्रोफाइल 200, इसमें जो हमारा जो आईपी है वो ये शो करवा रहा है, ठीक है, मतलब two two four double two nine last में ये आ रहा है इसके, और यहाँ पर two zero three seven zero one four, मतलब इससे आपको आइडिया हो गया कि जो हमारी प्रॉक्सीज हैं ये रैंडम आईपीज़ वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप I S P भी देख सकते हैं, होस्ट नेम, ओ एस, ब्राउज़र, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगी। तो इस तरह से आपने Rayobyte की मल्टीपल प्रॉक्सीज़ बनानी है, ठीक है, और उसको आपने फिर ऐसे जैसे ये प्रॉक्सी आपने बना लिया, इसको एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में आप सेव कर लें, 10 12 15 जितनी भी प्रॉक्सीज चाहिए उसको फिर आप वन बाय वन यूज़ करते हैं, ठीक है। अब एक दफ़ा ये प्रॉक्सी बन गई है, उसके बाद आपने यहाँ से इसको ब्राउज़र को क्लोज़ करना है। क्लोज़ करने के बाद आपने दोबारा से जो है वो टोर ब्राउज़र को ओपन करना है, ठीक है। जैसे मैं नीचे से टोर ब्राउज़र ओपन करता हूँ। अब हर दफ़ा आपने प्रॉक्सी बनाने के बाद टोर ब्राउज़र को क्लोज़ करके नए जो है वो, वो ब्राउज़र को ओपन करना है, जिससे आपकी लोकेशन, आपके कुकीज़ वगैरह सारे कुछ रिमूव कर देगा। तो इस तरह से आप मल्टीपल अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको किसी किस्म का कोई इशू आता है तो आपने मुझे बता देना है, मैं इंशाल्लाह आपकी हेल्प करूँगा। इसमें आपको दो, दो ही सिर्फ आपको इशू आएंगे, ठीक है। एक तो आपको इशू अगर फेस करना पड़ेगा तो वो नंबर का इशू होगा, ठीक है। तो आपने अगर आपका फॉर एग्जांपल ये एक नंबर नहीं लगता, जैसे कि हमने ये नंबर यूज़ किया, ठीक है, अब ये एक दफ़ा यूज़ हो गया नंबर तो दोबारा यूज़ नहीं होगा। अगर आपको ये बताता कहता है कि भाई ऑलरेडी आप इस नंबर को यूज़ कर चुके हैं, तो आप सेकंड नंबर यूज़ कर लें, थर्ड नंबर यूज़ कर लें, थोड़ा सा स्क्रॉल आ जाएँ तो और आपकी जो है कोई नंबर यूज़ करके देख लें। तो अगर आपके ये वर्क नहीं करता, जैसे फॉर एग्जांपल हम फिनलैंड का नंबर यूज़ कर रहे हैं, तो अगर आपके यहाँ पर ये वर्क नहीं करता तो आपने फिर यहाँ से ये फ्रांस का नंबर यूज़ कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको फ्रांस के भी बहुत ज़्यादा नंबर देखने को मिलेंगे, तो मैं आपको जैसे दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर चौदह सौ दस नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब ये हिसाब लगाएं कि चौदह सौ दस अकाउंट्स आपके बन सकते हैं, और ये ये नहीं है कि चौदह सौ दस नंबर है तो ये सेम रहेंगे, ये कुछ टाइम के बाद अपडेट भी होते रहते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये जो वीडियो है आपके लिए इन्फॉर्मेटिव साबित होगी, आपको आइडिया हो गया होगा, स्टेप बाय स्टेप आपको चीज़ों का पता लग गया होगा कि किस तरह से आपने Rayobyte के मल्टीपल अकाउंट्स बनाकर उनसे फ्री ट्रायल जो एम बीज़ हैं वो हासिल करने हैं। तो ठीक है। अगर कोई आपको किसी किस्म का कोई इशू आता है तो आप व्हाट्सएप पर मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।